नमस्कार, आप सभी का और एक बार हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आप सभी को सबसे पहले ढेर सारी शुभकामनाएँ, बधाई हो। आपने जिस चीज़ को शिद्दत से चाहा था, कठिन परिश्रम और लगन के साथ मेहनत किया था, वो चीज़ आपने आज हासिल कर ही ली। लेकिन फिर भी आपके मन में ये एक डाउट क्यों है कि मेल नहीं आया? जी हाँ, मैंने ही बताया था कि सबसे पहले मेल आएगा, लेकिन मेल नहीं आने का सबसे बड़ा कारण भी एक है, मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि आप सभी को एडमिशन के लिए क्या-क्या साथ में लाना पड़ेगा, कितना फ़ी लगेगा, कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट्स लाना पड़ेगा, क्योंकि आप सभी को पूरी तैयारी के साथ आगरा पधारना होगा, प्रवेश लेना होगा और एडमिशन के तुरंत बाद आपको घर जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसीलिए आप पूरी तैयारी के साथ आइए। इसके लिए आपके मन में कोई डाउट ना हो, वीडियो को अंत तक देखने का प्रयास कीजिएगा। अभी हम बात करते हैं कि मेल क्यों नहीं आया। मेल नहीं आने का सबसे बड़ा कारण ये है दोस्तों कि यानी कि हमारे समय में 2023 में जब मेल भेजा गया था तो उनके पास भी मेल चला गया था जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ था, और उनके पास मेल नहीं गया था जिनका सिलेक्शन हो गया था। इसी कारण बच्चों को बहुत परेशानी भी उठाना पड़ा था। तो इसी कारण से इस बार मेल नहीं भेजा गया है। डायरेक्ट नेम लिस्ट आ चुका है कि कौन से राज्य से कितने बच्चे सिलेक्ट हुए हैं और आप अपना नाम चेक कर सकते हैं, वही फाइनल result है। आप मेल आने का वेट ना करें, आप खुशी मनाइए, सर्टिफिकेट रेडी कीजिए, आगरा आने के लिए तैयारी कीजिए। और अभी हम बात करते हैं कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, यानी कौन-कौन से सर्टिफिकेट हमें साथ में लाने पड़ेंगे एडमिशन के लिए। सबसे पहले यानी आपको शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र में क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट और उसके साथ साथ बीए का सर्टिफिकेट साथ लाना होगा। ये तीनों सर्टिफिकेट आपके साथ होना अनिवार्य है। अगर जो बच्चे बीए एपेरिंग में हैं, यानी कि एपेरिंग में एग्ज़ाम दिए थे लेकिन result अभी तक आ चुका होगा, अगर result जो है प्रोविजनल मार्कशीट भी आ जाता है तो आप लोग एडमिशन ले सकते हैं, उससे भी एडमिशन हो जाएगा। और यानी एडमिशन की बात करें, यानी दिनांक आपको जुलाई बारह से लेकर के जुलाई छब्बीस तक आपको एडमिशन करना होगा। उसी डेट में आप एडमिशन कर सकते हैं, लेट ना कीजिएगा, जल्द ही आगरा पधारिएगा, क्योंकि उसी के बाद जो बच्चे एडमिशन नहीं लेते हैं उसके बाद सेकेंड लिस्ट के लिए मेरिट लिस्ट निकाला जाता है, कितना वैकेंसी रह चुका है। मैं ये चाहता हूँ कि आपने इतना संघर्ष के साथ, मेहनत के साथ ये एक सीट हासिल किए हैं, तो आप सभी पूरे के पूरे आप एडमिशन लीजिए, क्योंकि हर किसी को ये नसीब नहीं होता है दोस्तों, क्योंकि जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है उनसे जाके पूछिए कि ये दर्द क्या होता है, ये तकलीफ़ क्या होती है। बहुत मुसीबत के साथ, संघर्ष के साथ आपने ये एक सीट हासिल की है।
तो आप सभी आइए, आगरा पधारिए और बात करते हैं कि एडमिशन के लिए आप सभी को कितना फ़ी लगेगा। फ़ी की बात करें तो इस बार जो है फ़ी थोड़ी सी बढ़ा दी गई है, पंद्रह हज़ार रुपये आपको साथ में लाने पड़ेंगे। हम सभी के समय में दस हज़ार रुपये था, लेकिन बॉयज़ के लिए हमारे समय में सात हज़ार दो सौ रुपये लगे थे। इस बार थोड़ा सा एक्स्ट्रा लग सकता है। आप अपने साथ पंद्रह हज़ार रुपये लेके आएंगे तो अच्छा है, क्योंकि आपको ये काम देगा, क्योंकि आप एडमिशन के तुरंत के बाद आपको घर जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। इसीलिए आप पूरी तैयारी के साथ आएँ। पैसे भी, वैसे पैसे तो आप साथ में लेके आएंगे, पैसे की खैर बात छोड़ते हैं, लेकिन आप अपना सर्टिफिकेट पूरा साथ में लाइएगा, पूरी तैयारी के साथ में आइएगा, क्योंकि घर जाने की अनुमति नहीं दी जाती है। और उसके बाद डायरेक्ट हम घर कब जाते हैं, वही विंटर वेकेशन में, यानी कि पंद्रह दिन की छुट्टी दी जाती है, यानी बारह दिनों की छुट्टी होती है। और आपके मन में ये भी डाउट होगा कि यानी हम कौन-कौन सा बुक ले जाएं पढ़ने के लिए। आप सभी को यानी यहाँ की सिलेबस के लिए किताब लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पे केंद्रीय पुस्तकालय है, वहाँ पे बहुत सारी किताबें अवेलेबल है, यहीं से हम पढ़ सकते हैं। हम लोग भी साथ में कुछ बुक नहीं लाए थे, आप सभी भी बुक यहाँ के लिए नहीं लाइए, लेकिन एक्स्ट्रा अगर आपको कुछ तैयारी करना है तो आप अपने साथ बुक ज़रूर लेके आइएगा। ये सभी हो गई। आप सभी को पूरी तैयारी के साथ आगरा पधारना है, आगरा पधारिए। आप सभी के स्वागत के लिए हम सभी तैयार हैं। अभी तो हम सेकेंड ईयर हो गए, आप फर्स्ट ईयर हो गए, लेकिन आप सभी का स्वागत भी किया जाएगा, यानी कि जब सेकेंड लिस्ट वाले बच्चे आ जाएंगे, यानी जब सेकेंड लिस्ट निकलेगा, वे बच्चे भी एडमिशन करेंगे। अगर आपके मन में और भी कोई डाउट है तो आप बेझिझक कमेंट्स करके पूछ सकते हैं, यानी सर्टिफिकेट रिलेटेड हो और कोई भी दिक्कतें हों। जब आप सबसे पहले यानी यानी कि आगरा कैंट स्टेशन में उतरना पड़ेगा। आगरा कैंट स्टेशन है, राजा की मंडी स्टेशन है और नॉर्थ ईस्ट वाले का भी एक स्टेशन है, यानी तीस किलोमीटर दूरी पर है, मुझे याद नहीं आ रहा। तो वहाँ पे उतरने के बाद आपको वार्डन, पुरुष वार्डन और महिला वार्डन को आपको कॉल करना होगा कि हम पहुँच गए हैं। पहुँचने के बाद वहाँ पे लिखा भी होता है, लेकिन इस बार प्रवेश आदेश नहीं भेजा गया है दोस्तों। प्रवेश आदेश में ये भी लिखा होता है कि आपको कितने रुपए यानी यानी ऑटो का भाड़ा देना होगा, लेकिन ज़्यादा पैसे नहीं लेते हैं। आप ध्यान से आइएगा और मैं वीडियो में बता दूंगा कि कितने पैसे लेते हैं। फ़िलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही रखता हूं। अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और शुक्रिया। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।